लच्छा रबड़े बनाने के लिए मैंने लिया है दो लिटर दूद फुल कृम कर लेंगे हमारा दूद गराओ हो गया है अच्छे से उबाल आने लग गया है इसको दीरे दीरे हिलाते रहेंगे और जैसे ये साइड में मलाई आ रही है उसको साइड साइड करते जाएंगे बहुत धीरे-धीरे करना है पेशिंस का काम है यदि दूद उफनने लगे तो गैस थोड़ी कम कर देंगे ये देखिए इस तरह से साइड में से दूद गाड़ा होता जाएगा और इसको हम इसकी दीवारों के चिपकाते जाएंगे इसी तरह से करते रहेंगे जब तक कि दूद दो लीटर से आदा लीटर ना रह जाए और बीच में से हमें हिलाना है ताकि इसकी जो ये लेयर बन रही है मलाई की या गाड़े दूद की जो भी लेयर बन रही है वो तूटे नहीं देखिए हमारा दूद कितना गाड़ा हो चुका है और कितनी ठीक मलाई आईए दीरे दीरे गैस को चलाते वे हमने बहुत अच्छी मलाई तयार कर लिए अब इसमें हम चीनी एड़ कर देंगे आदा कटोरी चीनी लिए मैंने चीनी को मिक्स कर दें दीरे दीरे हिला दें ताकि हमारी जो भी मलाई साइड में इखटी हुई है वो तूटे नहीं क्योंकि बड़े बड़े लच्छे बनेंगे इससे हमारे और रबडी के बीच में बड़े बड़े यह लच्छे आएंगे तो बहुत अच्छे लगेंगे लच्छे बड़े अच्छे है अब इसमें मैं बादाम पेस्ट एड़ करूँगी जो कि मैंने दूद में मिक्स करके ग्राइंड कर ली थी बादाम इनको अच्छे से इसमें एड़ कर दूँगी ताकि बादाम का एक अलग ही फ्लेवर आएगा इसमें हमें केसर लूँगी केसर को मैंने पहले से ही दूद में भीगो रखा था ताकि वह अपना कलर छोड़ दे इसको रबड़ी में मिक्स कर दूँगी और चम्मच से एक बार फिर से हिलाओंगी रबड़ी को हिलाते समय यह ध्यान दखना है कि चम्मच हमेशा पैंदे में टच हो इसमें आदा चम्मच इलाइची पाउडर एड़ कर देंगे ताकि इलाइची की कुश्बू आ जाए तो रबड़ी को ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे गैस बंद कर दिये इसको नॉर्मल टेंप्रेचर पर आ जाने देंगे तो आएगे देखते हैं हमारी रबड़ी ठंडी हो चुकी है लगबागा ज़एगों आदा घंटा होगया दूत्ष आज की साहता से मैंने यह लिया है ताकि यह लग्षे टूटे नहीं और आसानी से उतर जाए यह देखिए इससे टूटते नहीं है और बड़े बड़े लग्षे अप रबडी में मिक्स हो जाएंगे तो ज्यादा अच्छे लगेंगे रबडी बनाना बहुत आसान है मैंने इसमें बादाम पिस्ता और केसर काम में लिये हैं यदि आपके पास हो तो आप ले लें वरना कोई जरूरत नहीं है सिंपल दूद और चीनी से भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है क्योंकि इसके बनाने का तरीका ही एक ऐसा तरीका है ज हाँ और बनाएं सबको अच्छी लगेगी बहुत आसान है तेस्टी है और जब मन करें जब हम अपने लिए और गैस्ट आए तो उनके लिए भी बना सकते हैं है है दो तीन बातों का हमें ध्यान रखना है एक तो शुरू में जब हम कडाई में दूद गरं करते हैं तो यह द्यान रखें कि कडाई में थोड़ा सब पानी पहले पेले से गरम कर लें ताकि उसमें जो एयर है वो निकल जाए और दूद पैंदे के लगे नहीं दूसरे जीजिए कि हमेशा दूद को हिलाते रहना है बीच में से और धीरे-धीरे हिलाना है ताकि दूद जले नहीं और दूद के साइड में जो मलाई आती रहे जो दूद होता रहा है वो साइड में हम लगाते रहें जिससे कि हमारे लच्छे बहुत अच्छे से बन सके एक चीज का यह द्यान रखना है कि जब दूद हमारा दो लीटर था और केवला बादा लीटर बचा है तब इसके अंदर हम चीनी और बादाम पीसी वी एड करेंगे मैंने प अब इसको एक दो घंटे के लिए हम फ्रिज में ठेंडा होने के लिए रख देंगे और उसके बात निकाल के खाएंगे कि कैसी बनी है कि अब हमारी ठंडी हो चुकी है देखते हैं कैसी बनीए वाँ बहुत अच्छे लच्छे बने हैं, देखिए आप धीरे-धीरे बनाने का यह फायदा होता है कि लच्छे बहुत अच्छे से बन जाते हैं इसलिए आप भी बनाईए इसमें केसर का रंग अच्छे से दिख रहा है मैनत तो होती है लेकिन स्वार बहुत अच्छा बनता है घर की रबडी का अब इसको सर्व करने से पहले कुछ पिस्ता कटिंग्स लिए मैंने उससे गार्निश कर देंगे इनको तो देखिए लग रही है न एकदम से बजार की रबडी वलकि बजार से भी कहीं जादा अच्छे तो फ्रेंड्स आप ये रेसिपी ट्राइ कीजे बनाईए और मुझे कमेंट्स जरूर करके बताईए कि कैसी बनी और अच्छी लगी तो लाइक करना ना भूलें ओके मिलते है नेक्स वीडियो में बाई